अगला गुण है ऑक्सीजन से क्रिया। तो नाइट्रोजन परिवार में जितने भी तत्व होते हैं वो ऑक्साइड बनाते हैं प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से। तो प्रायः देखा गया है कि प्लस थ्री प्लस फाइव वाले जो ऑक्साइड्स होते हैं वो ज़्यादा यहाँ पर स्टेबल होते हैं। तो जब ये ऑक्साइड बनाते हैं तो four E plus three O two is equal to two E two O three. E यहाँ पर सभी तत्वों को एक समान ढंग से प्रदर्शित कर रहा है। उसी तरह से यदि यह पेंटा ऑक्साइड बनाएगा तो four E plus five O two is equal to two E two O five. तो ये जितने भी ऑक्साइड हम देख रहे हैं ये ट्राईऑक्साइड और पेंटाऑक्साइड है। तो नाइट्रोजन में ये देखा गया है कि nitrogen P pi P pi bonding कर सकते हैं और P pi P pi bonding कर पाने के कारण वो कई प्रकार के ऑक्सीडेशन स्टेट उनके ऑक्साइड्स में देखने को मिलते हैं और इसी कारण वो कई प्रकार के ऑक्साइड भी बना पाते हैं। तो जब हम नाइट्रोजन के ऑक्साइड्स की बात करते हैं तो नाइट्रोजन के ऑक्साइड में सबसे पहला ऑक्साइड है एन टू ओ, जिसे हम नाइट्रस ऑक्साइड कहते हैं, ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस वन, और N O nitric oxide plus two oxidation state, N two O three nitrogen trioxide plus three oxidation state, N two O four plus four oxidation state nitrogen tetraoxide और N two O five nitrogen pentaoxide जहाँ प्लस फाइव ऑक्सीडेशन स्टेट है। अब इसके गुणों को हम थोड़ा देखें तो जब ऊपर से नीचे आते हैं तो क्षारीय गुण इन ऑक्साइडों की बढ़ती जाती है। तो प्रायः देखा गया है जो अधातु हैं वे अम्लीय प्रवृत्ति के ऑक्साइड बनाते हैं, जो उपधातु हैं वो उभयधर्मी ऑक्साइड्स बनाते हैं और जो धातु होते हैं वो क्षारीय ऑक्साइड बनाते हैं। तो जैसे जैसे हम वर्ग में ऊपर से नीचे आएंगे, यानी अगर नाइट्रोजन से बिस्मथ तक आते हैं तो नाइट्रोजन से बिस्मथ तक आते आते जो क्षारीय गुण है वो बढ़ता जाता है और अम्लीय गुण धीरे धीरे कम होता जाता है। और यदि हम पेंटाऑक्साइडों को कंपेयर करेंगे इसके अम्लीय गुण के आधार पर तो वो एन टू ओ फाइव सबसे प्रबल अम्लीय होगा, उसके बाद P two O five, A S two O five, S B two O five और B I two O five. तो बिस्मथ का जो पेंटाऑक्साइड है वो सबसे कम अम्लीय होगा, जबकि नाइट्रोजन का जो पेंटाऑक्साइड है वो प्रबल अम्लीय प्रवृत्ति दर्शाते हैं। Bismuth plus five oxidation state वाले ऑक्साइड नहीं बनाते हैं क्योंकि बिस्मथ में अक्रिय युग्म प्रभाव देखने को मिलता है, एन एस के दो इलेक्ट्रॉन बंध बनाने में भाग नहीं लेते हैं। तो प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट ज़्यादा स्थायी होने के कारण वह ट्राईऑक्साइड बनाते हैं, पेंटाऑक्साइड नहीं बनाते हैं। कुछ यहाँ पर अम्लीय, क्षारीय एवं उदासीन जो ऑक्साइड्स हैं इस परिवार के उसके बारे में जानेंगे। तो अम्लीय ऑक्साइड्स यहाँ पर नाइट्रोजन का ट्राईऑक्साइड एन टू ओ थ्री।
N two O five, P two O three, P two O five. इसी तरह से जो यहाँ उपधातु है वे उभयधर्मी ऑक्साइड दर्शाते हैं, जैसे कि आर्सीनियस ऑक्साइड और एंटीमनी ट्राइऑक्साइड। तो A S two O three, S B two O three. इसी तरह से धातु के रूप में यहाँ पर बिस्मथ है तो B I two O three, तो ये क्षारीय प्रवृत्ति के होते हैं। तो किस प्रकार यहाँ अम्लीय, क्षारीय एवं उभयधर्मी तीनों प्रकार के ऑक्साइड इस परिवार में देखने को मिलते हैं। हैलोजन से क्रियाशीलता, तो हैलोजन से क्रिया करके भी यह ट्राई हैलाइड और पेंटाहेलाइड बना पाते हैं, लेकिन जो नाइट्रोजन है वो ट्राई हैलाइड ही बना पाते हैं, पेंटाहेलाइड नहीं बनाते हैं। ये हम पढ़ चुके हैं कि नाइट्रोजन के पास डी ऑर्बिटल एब्सेंट होता है। तो जब ये हैलाइड बनाते हैं तो वह इस प्रकार से होता है, two E plus two X two is equal to two E X three, two E plus five X two is equal to two E X five. तो ये ट्राई हैलाइड है और ये पेंटाहेलाइड है। तो इस प्रकार से ये हैलाइड्स को फॉर्म कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो इसके फ्लोराइड के जितने भी हैलाइड्स हैं वो देखिए, N F three, P F three, arsenious का ट्राईफ्लोराइड और S B F three, B I F three. तो इसमें जब हम ऊपर से नीचे आते हैं तो सहसंयोजक प्रवृत्ति जो है वो कम होने लगती है, क्योंकि ऊपर से जब हम नीचे आने लगते हैं तो सहसंयोजक प्रवृत्ति कम इसलिए होती है क्योंकि वो प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट ज़्यादा स्थायी हो जाता है और प्लस फाइव ऑक्सीडेशन स्टेट वाले कंपाउंड्स ही ज़्यादा सहसंयोजिक प्रकृति वाले यौगिक बना पाते हैं। एन एफ थ्री ज़्यादा स्थायी होते हैं, जबकि एन सी एल थ्री एवं एन बी आर थ्री कम स्थायी होते हैं। इसका कारण ये है कि नाइट्रोजन और फ्लोरीन का आकार लगभग लगभग बराबर है, जबकि नाइट्रोजन और क्लोरीन या नाइट्रोजन और ब्रोमीन को यदि हम कंपेयर करेंगे तो इसके आकार में बहुत ज़्यादा अंतर होता है। तो बहुत अधिक अंतर होने के कारण नाइट्रोजन एवं हैलोजन के बीच का जो बंध है वह दुर्बल हो जाता है, क्योंकि दोनों के आकार में बहुत अधिक अंतर है। तो जब ये बंध दुर्बल हो जाता है तो स्थायित्व कम हो जाएगा। तो जो एन सी एल थ्री है या एन बी आर थ्री है वो अस्थायी यौगिक होते हैं। अब हम इसके कुछ हैलाइड के उदाहरण देख लेते हैं। फॉस्फोरस जब हैलोजन से क्रिया करता है तो जैसे P four plus ten X two, यहाँ X equal to fluorine, chlorine, bromine, iodine कुछ भी हो सकता है क्योंकि एक्स यहाँ हैलोजन को दर्शा रहा है, is equal to four P X five. इसी तरह A S four plus ten X two is equal to four A S X five.
Antimony four S B plus ten X two is equal to four S B X five. तो यहाँ जो एम एक्स फाइव है वो ज़्यादा स्टेबल होता है एम एक्स थ्री के कंपैरिजन में। तो यहाँ पर अगला हम देखेंगे धातुओं से क्रिया। तो जब भी नाइट्रोजन परिवार के जो सदस्य होते हैं, जब वह धातु से क्रिया करते हैं तो वे द्विअंगी यौगिक बना पाते हैं। तो जो ये धातु हैं कैल्शियम, जिंक या मैग्नीशियम, तो जब यहाँ पर हम धातु के साथ इसकी क्रिया देख रहे हैं तो three M plus two E is equal to M three E two, ये एक कॉमन रिएक्शन हो गया। और यदि हम एम के जगह पर कैल्शियम लें, मैग्नीशियम लें या जिंक लें तो ये इस तरह से होगा three C A plus N two is equal to calcium nitride, यहाँ पर बना सी ए थ्री एन टू। दूसरा six C A plus P four is equal to two C A three P two, तो कैल्शियम फॉस्फाइड बना। नेक्स्ट है six zinc plus four S B is equal to two Z N three S B two, तो जिंक एंटीमोनाइड बना। जितने भी यौगिक यहाँ पर बनते हैं ये द्विअंगी यौगिक बने और इसकी जो प्रकृति होती है वह सहसंयोजक होती है, जबकि यहाँ पर देखा गया है कि एम एक्स फाइव वाले जो होंगे वो ज़्यादा स्थायी होते हैं। अब हम पढ़ेंगे डाई नाइट्रोजन एन टू। तो एन टू के बारे में बहुत सारी चीज़ें हम देखें कि नाइट्रोजन द्विपरमाणु कणु के रूप में पाया जाता है और नाइट्रोजन नाइट्रोजन के मध्य ट्रिपल बॉन्ड होता है। और इस ट्रिपल बॉन्ड का कारण यही है कि ये P pi P pi bonding कर सकते हैं और इसमें उच्च बंधन ऊर्जा होती है और उच्च बंधन ऊर्जा इसमें है 946 किलो जूल प्रति मोल। और यही गुण इसको अक्रिय भी बनाता है क्योंकि इसको तोड़ने के लिए इसके बंध वियोजन ऊर्जा का मान चूंकि बहुत अधिक है तो ये थोड़े कम क्रियाशील हो जाते हैं क्योंकि इसमें बंध ऊर्जा का मान बहुत उच्च होने के कारण ये आसानी से क्रिया नहीं कर पाते हैं। एन टू को बनाने के लिए हम प्रभाजी आसवन विधि का प्रयोग भी कर सकते हैं और यहाँ पर वायु का द्रवीकरण करके भी इसे प्राप्त किया जा सकता है। तो सबसे पहले सोडियम नाइट्राइट एवं अमोनियम क्लोराइड के द्वारा भी इसे बनाया जा सकता है। कई और उदाहरण हैं, अमोनियम डाइक्रोमेट या सोडियम एजाइड, बेरियम एजाइड के द्वारा भी इसे बनाया जा सकता है। तो एक एक करके हम इसे जानेंगे। तो सबसे पहली विधि है डाइनाइट्रोजन बनाने की अमोनियम क्लोराइड एवं सोडियम नाइट्राइट के द्वारा। तो NaNO2 sodium nitrite plus ammonium chloride is equal to NaCl plus NH4NO2, यानी अमोनियम नाइट्राइट बना। और यही अमोनियम नाइट्राइट अपघटित होता है तो N2 plus two H two O बनता है, यानी नाइट्रोजन यहाँ पर प्राप्त हुआ अमोनियम नाइट्राइट के अपघटन के द्वारा।
अगला है अमोनियम डाइक्रोमेट के अपघटन से भी नाइट्रोजन प्राप्त किया जा सकता है। तो N H four whole twice C R two O seven is equal to N two plus four H two O plus C R two O three यानी क्रोमिक ऑक्साइड भी प्राप्त हुआ साथ में और नाइट्रोजन प्राप्त हुआ। अगला है सोडियम और बेरियम एजाइड के तापीय अपघटन के द्वारा भी इसे प्राप्त किया जा सकता है। समीकरण जानेंगे। Barium N three whole twice is equal to B A three N two, मतलब बेरियम प्राप्त हुआ और नाइट्रोजन प्राप्त हुआ और ये 575 केल्विन टेम्परेचर पर अपघटित होता है। इसी तरह से sodium azide two N A N three, sodium azide का formula N A N three, two N A N three is equal to two N A plus three N two. तो इन सभी विधियों के द्वारा डाई नाइट्रोजन प्राप्त किया जा सकता है। डाई नाइट्रोजन के कुछ भौतिक एवं रासायनिक गुण के बारे में अब हम जानेंगे। डाई नाइट्रोजन रंगहीन, गंधहीन एवं अविषैली गैस होती है। इसे बहुत अधिक जब द्रवीकृत किया जाता है तो द्रवीकृत करने पर यह रंगहीन द्रव में परिवर्तित हो सकती है। ये प्रतिचुंबकीय प्रकृति दर्शाती है डाई नाइट्रोजन, क्योंकि इसमें एक भी अयुग्मित इलेक्ट्रॉन नहीं होते हैं। इसी तरह यह जल में अल्पविलेय होते हैं और यदि जीव जंतुओं को सिर्फ इसी के वातावरण में रखा जाए ऑक्सीजन के बिना तो वे जीवित नहीं रह पाते हैं। अगला है कि ये वायु से हल्की होती है। नाइट्रोजन अक्रिय होते हैं, ये हमने देखा कि इसमें ट्रिपल बॉन्ड होता है, लेकिन कुछ अपवाद भी देखने को मिलते हैं। जैसे नाइट्रोजन जब लिथियम से क्रिया करता है तो लिथियम नाइट्राइड बनता है, तो कमरे के तापमान पर यह नाइट्रोजन लिथियम से क्रिया करके लिथियम का नाइट्राइड बना सकते हैं। तो यहाँ उच्च ताप पर जब क्रिया करेंगे तो ज़्यादा क्रियाशील हो जाते हैं। तो कमरे के तापमान पर जब ये लिथियम से क्रिया करते हैं तो रिएक्शन है six L I plus N two is equal to two L I three N, मतलब लिथियम नाइट्राइड बना। और जैसे जैसे तापमान बढ़ाते हैं देखिए क्रियाशीलता भी बढ़ती जाएगी, तो ये मैग्नीशियम से एल्यूमिनियम से क्रिया कर सकते हैं। तो three M G plus N two is equal to यहाँ फोर फिफ्टी डिग्री सेंटीग्रेड है, M G three N two magnesium nitride. तो चूँकि लिथियम एवं मैग्नीशियम के गुण एक समान लगभग होते हैं इसलिए वो एक ही प्रकार से नाइट्राइड फॉर्म कर सकते हैं। जब उच्च ताप की ओर जाते हैं, जैसे एल्यूमिनियम के साथ जब इसकी क्रिया होगी नाइट्रोजन की, तो वह बनाता है एल्यूमिनियम नाइट्राइड, लेकिन उसका रिएक्शन थोड़ा सा डिफरेंट है और तापमान अधिक है 800 डिग्री सेंटीग्रेड। तो यहाँ two A L plus N two is equal to two A L N. Nitrogen जो है वो हैबर विधि द्वारा अमोनिया निर्माण में भी सहायक होता है। तो N two plus three H two जब बहुत अधिक प्रेशर डाला जाता है, कम तापमान हो तो ये अमोनिया गैस फॉर्म करते हैं। तो इस विधि को हैबर विधि कहा जाता है, जहाँ पर N2 का प्रयोग होता है। तो टेम्परेचर कम और प्रेशर अधिक, क्योंकि ये गैस होते हैं और उच्च दाब पर ही ये क्रियाशील होते हैं और अमोनिया का निर्माण कर पाते हैं। और बहुत अधिक तापमान पर, जैसे 2000 केल्विन टेम्परेचर पर नाइट्रोजन जब ऑक्सीजन से क्रिया करता है तो नाइट्रिक ऑक्साइड बनाते हैं। अब हम जानेंगे डाई नाइट्रोजन के कुछ उपयोग। तो धातुकर्मी कई सारे प्रोसेस होते हैं, मतलब जब भी अयस्कों से धातु प्राप्त किया जाता है तो वह धातुकर्मी प्रोसेस होते हैं। तो कई सारे धातुओं के धातुकर्मी प्रोसेस में अक्रिय वातावरण के निर्माण में इस डाई नाइट्रोजन का प्रयोग किया जाता है। दूसरा है कि खाद्य पदार्थों के पैकेजिंग में और उसके परिरक्षण में जो नाइट्रोजन है इसका प्रयोग किया जाता है। तीसरा है यहाँ पर वायु में नाइट्रोजन की उपस्थिति में ऑक्सीजन की जो दहनशीलता है वो बहुत कम हो जाती है। उर्वरकों में इसका प्रयोग किया जाता है। द्रवीकृत नाइट्रोजन का उपयोग बहुत कम तापमान पर की जाने वाली जो सर्जरी होती है, जिसे क्रायो सर्जरी कहते हैं, उसमें भी डाई नाइट्रोजन का प्रयोग किया जाता है। डाई नाइट्रोजन का प्रयोग करके हम अमोनिया का निर्माण कर सकते हैं। जैसे हमने देखा हैबर विधि में अमोनिया का निर्माण N two plus three H two is equal to two N S three. इसी तरह से कैल्शियम कार्बाइड और नाइट्रोजन की क्रिया से कैल्शियम साइनामाइड प्राप्त होता है, प्लस सी साथ में प्राप्त हुआ C A C two plus N two is equal to C A C N two plus C. तो यदि हम सी ए सी एन टू और प्लस सी को कंबाइंड रूप से एक मिक्सचर फॉर्म में देखेंगे तो इसे कंबाइंड रूप से कहा जाता है नाइट्रोलिम। तो ये नाइट्रोलिम है जो एक महत्वपूर्ण उर्वरक के रूप में कार्य करता है। अब हम जानेंगे नाइट्रोजन का एक और यौगिक अमोनिया। अमोनिया वातावरण में बहुत कम मात्रा में होते हैं, मिट्टी और वायु में बहुत ही कम मात्रा में ये पाए जाते हैं। कई कार्बनिक यौगिक जो कि नाइट्रोजन युक्त होते हैं उसके विघटन के द्वारा इसे प्राप्त किया जा सकता है। यूरिया के विघटन से अमोनिया प्राप्त किया जा सकता है। तो समीकरण है N H two C O N H two जो यूरिया है plus two H two O is equal to, यहाँ पर इसका विघटन किया जा रहा है तो विघटन होने पर अमोनियम कार्बोनेट विघटित होकर बनता है ammonia two N S three plus C O two plus H two O. Urea के विघटन के द्वारा भी अमोनिया प्राप्त किया जा सकता है।